हेलो गाइस, आप देख रहे हैं VK creator YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने नाम से हम अपना Voter Card Number कैसे पता कर सकते हैं, जिसके द्वारा हम पूरी इन्फॉर्मेशन पता करें। तो आप सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में सर्च करेंगे ECI यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। आप इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। मैं इस वेबसाइट का लिंक video की डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहां से डायरेक्ट यहां पर आ सकते हैं। तो चलिए, आपके सामने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की मेन वेबसाइट ओपन हो गई है। आप इसे थोड़ा नीचे स्लो डाउन करेंगे, आप यहाँ पर देखेंगे search name in voter card, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। आप सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन में आप यहाँ पर अपना नाम डालेंगे जो भी आपने Votercard के लिए दिया था। उसके बाद आप अपना जो भी फादर्स नेम है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर अपनी एज जो भी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करें। तो चलिए मैं अपनी एज यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद अपना जेंडर चूज करें, जो भी आपका जेंडर है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से अपना स्टेट चुनें, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं अपना स्टेट यहाँ से चुन लें। उसके बाद आप अपना ज़िला सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपना ज़िला सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया हुआ है आप यहाँ पर उसे दर्ज करें और उसके बाद आप सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं ये कैप्चा फिल कर लेता हूँ। आप सर्च पर क्लिक करें। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर साइड में अपने स्टेट का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम दोनों दिया हुआ है और यहाँ पर अपना नाम भी दिया हुआ है। आप यहाँ से अपना नाम कंफर्म कर लें कि ये आपका ही नाम है और जहाँ आपका नाम दिखाई दे आप वहाँ पर व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं किसी एक पर क्लिक कर लेता हूँ। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर दिया हुआ है अपना जो Votercard Number है वो यहाँ पर दिया हुआ है। आप यहाँ से उसे नोट कर सकते हैं और यहाँ अपनी जो भी सारी डिटेल है वो यहाँ से देख सकते हैं। थोड़ा नीचे स्लो डाउन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है मतदाता सूचना प्रिंट करें, तो आप इस पर क्लिक करके अपनी मतदाता सूचना प्रिंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए।